आज हम बनाने जा रहे हैं ये ब्यूटीफुल सनसेट scenery. इसे आप पिंक स्काई भी कह सकते हैं। Pink sky generally after the storm appear होता है और बनाने में ये बाकी पेंटिंग्स की तरह बहुत इजी है। तो शुरू करें। सबसे पहले हम अपनी ड्राइंग शीट को हार्ड बोर्ड पर ये वाशी टेप से स्टिक करेंगे। जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में भी डिस्कस किया है, वॉशी टेप में गम थोड़ा कम होता है, उसकी वजह से वो पेपर को टेयर करके नहीं निकलते। वहीं पे अगर हम सेलो टेप यूज़ करेंगे तो वो आपका पेपर टेयर कर देगा at the end of the drawing, इसलिए सेलो टेप हमें यूज़ नहीं करना है। और इस पेंटिंग के लिए हम यूज़ कर रहे हैं watercolor pencils. Watercolor pencils बाकी कलर पेंसिल्स की तरह ही दिखती हैं, बस इसमें पिगमेंट और एक्वा कंटेंट होता है, जिसकी वजह से हम उन्हें जब पेपर पे करते हैं उसके बाद उन्हें ब्लेंड करने के लिए हमें सिर्फ पानी चाहिए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपनी पेंटिंग। हमने नीचे एक स्ट्रिप छोड़कर येलो कलर से कलरिंग स्टार्ट करी है। सबसे नीचे लाइट येलो का शेड रखेंगे और ऊपर जाते जाते हम अपने येलो को थोड़ा सा डार्क पिगमेंट देंगे। कलर हमेशा हॉरिजॉन्टल मूवमेंट में ही करेंगे और ज़्यादा अच्छा कलर करने के लिए प्रेस नहीं करेंगे। प्रेस करने से ये जो watercolor pencils होती हैं ये टूट जाती हैं क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती हैं। अब अगर आपने नोटिस किया हो तो मैंने वो स्ट्रिप छोड़ करके कहीं कहीं पे येलो का कलर किया है। इसी से बनेगा हमारा पिंक स्काई। अब हम लेंगे लाइट पिंक कलर। दो पिंक होते हैं watercolor pencils में, पहले हम यूज़ कर रहे हैं लाइट पिंक। इसे येलो से ब्लेंड करते हुए ऊपर की तरफ ले जाएंगे और वाइट एरिया में स्ट्रिप बना देंगे एक। जहाँ जहाँ हमने येलो किया है उसके आसपास हम ब्लेंडिंग के लिए दो शेड देंगे, पर एज ऑफ now हमने सिर्फ पिंक किया। पिंक के बाद अब मैं यूज़ कर रही हूँ ऑरेंज। ऑरेंज को जैसे कि मैंने कहा हम उसको येलो के आसपास अच्छे से ब्लेंड करने के लिए पिगमेंट देंगे। येलो के ऊपर हमने मिक्सिंग करते हुए यूज़ किया ऑरेंज और अब हम यूज़ करेंगे डार्क पिंक। इसे हम ऑरेंज से मिक्स करते हुए ऊपर की तरफ एक्सटेंड करेंगे। अराउंड येलो हम इसको थोड़ा सा येलो के साथ ब्लेंड करेंगे और थोड़ा सा हम येलो को एज, एज it is छोड़ देंगे।
जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे हम इस पिंक को थोड़ा सा डार्क शेड देंगे। In fact most of the sceneries जिसमें स्काई होता है या स्काई के कलर्स दिखाए जाते हैं, उसमें स्काई टुवर्ड्स द कॉर्नर्स थोड़ा सा डार्क हो जाता है, थोड़ा ऊपर जाते जाते कलर्स डार्क हो जाते हैं। अब पिंक के बाद हमने यूज़ किया है रेड, जिसे हमने थोड़ा सा मिक्स किया है पिंक के साथ, और बाकी ऊपर अपनी शीट में एंड तक हमने रेड को ही स्ट्रेच किया है। वैसे तो हमारी कलरिंग हो गई है, लेकिन पिंक स्काई को और अच्छा इफेक्ट देने के लिए हमारे पास जित जहाँ जहाँ येलो है उसके आसपास हम ऑरेंज या फिर डार्क पिंक से थोड़ा थोड़ा सा शेड दे देंगे। इसे कहते हैं डैश ऑफ कलर। उससे हमारा जो ये येलो है और ब्यूटीफुल बन के और निखर के आएगा। थोड़ा सा येलो को भी हम डार्क कर रहे हैं, जिससे बाकी जो कलर्स हैं ड्यूरिंग ब्लेंड, जब हम वाटर से इसको ब्लेंड करेंगे तो ऐसा नहीं हो कि सारे कलर्स ओवर पावर कर दें हमारे येलो को। येलो शुड स्टैंड आउट। ऊपर हमने ऑरेंज से शेड दिया था येलो के आसपास, नीचे की तरफ हम थोड़ा पिंक से दे रहे हैं। अब हम कलर करेंगे बॉटम ऑफ द पेज में, जो हमने बिगिनिंग में छोड़ दिया था। सबसे नीचे कलर करेंगे हम ब्लैक से। ब्लैक के बाद अब यूज़ करेंगे हम डार्क ग्रीन माउंटेन बनाने के लिए। एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप बनाई है हमने, उसके बाद हम बना रहे हैं माउंटेन्स। माउंटेन में कलर करने के लिए हम सिर्फ हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स नहीं रख रहे हैं। अगर आप देखें तो माउंटेन में स्लोप्स होते हैं, तो हम अपने स्ट्रोक्स को भी वैसा ही रख रहे हैं और ब्लेंडिंग भी हम इसी तरह से करेंगे। Slant line here, slant line there. और अब यूज़ कर रहे हैं हम light green. Behind dark green we are using light green. Colouring के लिए हम सेम स्ट्रोक्स रखेंगे, स्लांटिंग स्ट्रोक्स, और इसी स्ट्रोक में हम करेंगे ब्लेंडिंग भी अपनी।
कलरिंग करते समय हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना है। हमारा लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन दोनों अपने आप में ऐसे कलर होने चाहिए कि आउटलाइन भी दिखे और लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन का फ़र्क भी दिखे। मैं एक बार फिर से डार्क ग्रीन की आउटलाइन कर रही हूँ, थोड़ा मोटा ही कर रही हूँ, जिससे ब्लेंडिंग के बाद ये डिफरेंस दिखाई दे कि कहाँ लाइट ग्रीन है, कहाँ डार्क ग्रीन है। चलिए अब हमारी कलरिंग पूरी, अब चलते हैं पेंटिंग के लिए। पेंटिंग के लिए हम यूज़ करेंगे पानी और दो ब्रशेस, एक है नंबर सिक्स और दूसरा है फ्लैट ब्रश। कलरिंग के बाद ब्लेंडिंग के लिए हमें अपने ब्रश को सिर्फ पानी में डिप करना है। एक्सेस वाटर ड्रेन कर लेंगे और फिर स्टार्ट करेंगे अपनी ब्लेंडिंग। और जैसा कि हम हमेशा करते हैं, हम लाइट कलर से ब्लेंडिंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ हम येलो से स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत धीरे धीरे ग्रीन बचा करके हम येलो को ब्लेंड करेंगे। माउंटेन के पास जब येलो हो जाए तो हम बड़े आराम से ऊपर की तरफ बढ़ सकते हैं। स्लोली येलो ब्लेंड करेंगे, फिर से वाटर में डैप करेंगे अपना ब्रश, एक्सेस वाटर ड्रेन करके धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएंगे। यहाँ हम यूज़ कर रहे हैं फ्लैट ब्रश, क्योंकि फ्लैट ब्रश से ब्लेंडिंग अच्छी होती है और स्मूथ दिखाई देते हैं हमारे सारे स्ट्रोक्स। जहाँ आपको लगता है आपकी ब्लेंडिंग नहीं हो पाई है या छूट गया है, आप आराम से दोबारा से आकर के उसको ब्लेंड कर देंगे, लेकिन खाली हाफ शीट पे नहीं करेंगे। अगर ब्लेंडिंग करनी है तो लेफ़्ट टू राइट पूरा ब्रश आपको लेकर जाना पड़ेगा, वरना आपकी जो ब्लेंडिंग है वो अनइवन दिखेगी। लीजिए, हमारा स्काई तो रेडी है। अब चलते हैं स्लोली अपने माउंटेन्स की तरफ। स्लोली ब्रश को क्लीन करेंगे, वाटर डैप करेंगे, एक्सेस वाटर ड्रेन करके अब हम लाइट ग्रीन को पहले कलर करेंगे। माउंटेन्स कलर करने के लिए हम स्लांट स्ट्रोक्स यूज़ कर रहे हैं। हम स्लीपिंग लाइन में कलरिंग नहीं कर रहे हैं, अगर आप नोटिस करें तो।
लाइट ग्रीन हो जाएगा, फिर हम बढ़ेंगे डार्क ग्रीन की तरफ स्लांट स्ट्रोक्स में ही। और हम ग्रीन के बाद बढ़ेंगे कलर ब्लैक की तरफ। ब्लेंडिंग के टाइम पे हम अपने एजेस का खास ख्याल रखेंगे, चाहे नीचे हो चाहे ऊपर हो, कहीं भी हो, आप एजेस को अच्छे से सैचुरेट करेंगे कलर से। स्पिल ओवर होने की कोई चिंता नहीं है क्योंकि ये जो टेप है ये हमारे कलर को आगे स्प्रेड होने से रोकता है। हमारी पेंटिंग हो चुकी है, लेकिन पेपर हमारा अभी थोड़ा वेट है। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे कम से कम 15-20 मिनट्स के लिए। इसके बाद हम इस पर ड्रॉ करेंगे बर्ड्स। पूरी तरह ड्राई होने के बाद ही हम स्टार्ट करेंगे इस पर बर्ड्स बनाना। बर्ड्स के लिए आप मार्कर या जेल पेन भी यूज़ कर सकते हैं। बस सिंपल वीड शेप्स बनाने हैं जैसे हम हमेशा से बर्ड्स बनाते हैं। कहीं छोटे कहीं बड़े, आप अपनी मर्ज़ी से बर्ड्स बना सकते हैं। बर्ड्स बनाने के बाद हम स्लोली अपना टेप रिमूव कर देंगे। बस लीजिए, रेडी है हमारी पिंक स्काई वाली scenery.